हेलो दोस्तों, Bharat updates चैनल में आपका स्वागत है। और दोस्तों आज है 12 अक्टूबर 2022 और आज की 15 इंपॉर्टेंट अपडेट्स आप सभी के लिए लेकर यहाँ पर आ चुका हूँ। तो बहुत सारी अपडेट्स आज आई हुई हैं, चलिए फटाफट से शुरू करते हैं पहली अपडेट के साथ। तो ये रही पहली अपडेट। हिमाचल में पिछले कल की बात करें तो एक हज़ार एक सौ निन्यानवे पर्सन यहाँ पे टेस्टेड हुए हैं, तेरह की रिपोर्ट पॉजिटिव आई है, तैंतीस रिकवर हुए हैं यानी कि ठीक हुए हैं, एक पेशेंट डिस्चार्ज हुआ है। और टोटल एक्टिव केसेस की बात करें तो हिमाचल में 71 यानी कि इकहत्तर एक्टिव केसेस यहाँ पे बचे हुए हैं। अभी कम हो रहे हैं धीरे धीरे और पॉजिटिव केसेस भी आ रहे हैं, बट अभी कम भी हो रहे हैं, ठीक भी हो रहे हैं। ओके, चलिए दोस्तों नेक्स्ट अपडेट ये रही। आज और कल भी बारिश के आसार। मौसम विज्ञान केंद्र शिमला के अनुसार प्रदेश के कुछ क्षेत्रों में बुधवार और वीरवार को भी बारिश के आसार हैं। चौदह अक्टूबर से मौसम साफ होने का पूर्वानुमान है। मंगलवार को प्रदेश के अधिकतम तापमान में सामान्य से पाँच डिग्री की कमी जो है दर्ज की गई है। तो दोस्तों आज और कल भी जो है बारिश के आसार यहाँ पे हिमाचल में हैं। चलिए दोस्तों नेक्स्ट अपडेट ये रही, टर्म एक की परीक्षा से वंचित रहे विद्यार्थियों को मौका। तो ये बात हो रही है दोस्तों हिमाचल बोर्ड, हिमाचल स्कूल शिक्षा, स्कूल शिक्षा बोर्ड की। तो यहाँ पर जो है टर्म एक की परीक्षाओं से वंचित रहे अभ्यर्थियों को परीक्षा देने के लिए एक और मौका देगा। इस दौरान वे अभ्यर्थी परीक्षा दे सकेंगे जो agniveer भर्ती, खेल टूर्नामेंट या बादल फटने की घटना के कारण परीक्षा देने के लिए स्कूल नहीं पहुंच सके थे। हिमाचल प्रदेश स्कूल शिक्षा बोर्ड की सचिव डॉक्टर मधु चौधरी ने बताया कि इसके लिए संबंधित स्कूलों के प्रधानाचार्यों से ऐसे परीक्षार्थियों की सूची 22 अक्टूबर तक उपलब्ध करवाने के लिए कहा गया है। तो ये दोस्तों यहाँ पे अपडेट है। ओके, और ऐसे परीक्षार्थियों की सूची 22 अक्टूबर से पहले संबंधित दस्तावेजों के साथ बोर्ड कार्यालय में प्रेषित करना सुनिश्चित करें। उन्होंने बताया कि इस संबंध में प्रदेश के सभी विद्यालयों की यूज़र आईडी और बोर्ड वेबसाइट पर अब पत्र जो है अपलोड कर दिया गया है। नेक्स्ट अपडेट ये रही, शिमला शहर में जल्द एचआरटीसी की सिर्फ इलेक्ट्रिक बसें ही चलेंगी। परिवहन मंत्री बोले चरणबद्ध तरीके से हटाई जाएंगी सभी डीजल बसें, वोल्वो और हिमदर्शन बसों के लिए नए शेड। तो यहाँ पे हिमाचल में जो है शिमला शहर में हिमाचल पथ परिवहन निगम की सिर्फ इलेक्ट्रिक बसें ही चलेंगी। शिमला को पूरी तरह स्मार्ट सिटी बनाने के लिए सभी डीजल बसों को चरणबद्ध तरीके से हटाया जाएगा। मंगलवार को शिमला से धर्मशाला और मनाली के लिए वोल्वो बसों को हरी झंडी दिखाने के बाद जो है यहाँ पे कहा गया, परिवहन मंत्री विक्रम ठाकुर ने ये जानकारी यहाँ पे दी है। उन्होंने बताया कि इलेक्ट्रिक बसों के सुगम संचालन के लिए शिमला में आधारभूत ढांचा विकसित किया जा रहा है। इसी कड़ी में एचआरटीसी की तारा देवी वर्कशॉप में तीन दशमलव छः जीरो करोड़ की लागत से आधुनिक इलेक्ट्रिक चार्जिंग स्टेशन और वर्कशॉप तैयार की जाएगी।
तो ये दोस्तों यहाँ पे अपडेट है। नेक्स्ट अपडेट ये रही, शिमला से धर्मशाला मनाली के लिए वोल्वो सेवा शुरू। परिवहन मंत्री विक्रम सिंह ने टुट्टीकंडी आईएसबीटी से हरी झंडी दिखाकर किया रवाना। ये अधिकारियों की मेहनत, मेरा तो सिर्फ नाम विक्रम। तो ये टाइम टेबल है शिमला धर्मशाला वोल्वो का, और शिमला मनाली वोल्वो का भी टाइम टेबल आप यहाँ पे देख सकते हो। साढ़े ग्यारह सुबह चलेगी शिमला से, धर्मशाला साढ़े सात बजे पहुँचेगी बस। ओके, सुबह चलेगी और साढ़े सात बजे ही पहुँच जाएगी शाम को। धर्मशाला से रवानगी बारह बजे दोपहर को होगी और आठ बजे शाम को शिमला ये पहुंचेगी। ओके, और किराया आप देख सकते हो, बाया बिलासपुर हमीरपुर कांगड़ा किराया नौ सौ उनतालीस रुपये इसका रहेगा। ठीक, और दूसरा देखो शिमला से मनाली एक हज़ार अठारह रुपये किराया। ओके, तो ये दोस्तों यहाँ पे बसें जो हैं चलाई गई हैं और सात वोल्वो बंगलूर बंगलुरु से शिमला पहुँच गई हैं और चार शिमला के लिए रास्ते में हैं और ग्यारह बहुत जल्द आने वाली हैं। तो ये भी दोस्तों यहाँ पे अपडेट है और बसें यहाँ पे आने वाली हैं। ठीक है, चलिए दोस्तों नेक्स्ट अपडेट ये रही, अम्ब से दिल्ली के लिए चलेगी चौथी वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन। तो यहाँ पे चौथी वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन यहाँ पे चलेगी कहाँ से? ये चलेगी अम्ब अंदौरा से। दोस्तों पहले भी यहाँ पे ट्रेनें जाती हैं, बट अब जो है वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन जो है यहाँ से चलेगी। तो ये चलेगी अम्ब अंदौरा से दिल्ली के लिए। देश की चौथे वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन चलेगी और इस ट्रेन को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जो है तेरह अक्टूबर को una रेलवे स्टेशन से हरी झंडी दिखाएंगे। अब अंदौरा से वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन दोपहर एक बजे चलेगी, मात्र इक्कीस मिनट में una रेलवे स्टेशन पर पहुंचेगी। यहाँ दो मिनट रुककर एक तेईस बजे दिल्ली के लिए रवाना होगी। तो यह ट्रेन चंडीगढ़ तीन पैंतीस पहुंचेगी, अम्बाला चार तेरह और छः पच्चीस के ऊपर जो है ये ट्रेन पहुंच जाएगी दिल्ली। तो ये दोस्तों यहाँ पे एक इम्पोर्टेंट अपडेट है। तो ये नई ट्रेन यहाँ से चलेगी अब दिल्ली, अम्ब से दिल्ली तक। दोपहर एक बजे अम्ब अंदौरा से चलेगी और दिल्ली से दिल्ली से सुबह पाँच साढ़े पाँच बजे चलेगी यहाँ के लिए, अम्ब अंदौरा के लिए, और यहाँ से जाएगी तो एक बजे जाएगी। ओके, तो ये दोस्तों यहाँ पे अपडेट है, एक बजे चलेगी, एक तेईस पे दोपहर को, नहीं हाँ एक्सप्रेस ट्रेन जो है दोपहर को एक बजे रवाना होगी और शाम को ये पहुंच जाएगी छः पच्चीस पे दिल्ली। तो ये दोस्तों यहाँ पे अपडेट है। और दिल्ली से सुबह साढ़े पाँच के लिए रवाना होगी और ग्यारह बजे ये अम्ब अंदौरा पहुंच जाएगी। मतलब छः छः घंटे में, साढ़े पाँच छः घंटे में ये पहुंच जाएगी यहाँ पे।
तो देख लो अच्छी यहाँ पे एक और ट्रेन यहाँ पे चलेगी अभी। चलिए दोस्तों नेक्स्ट अपडेट ये रही, चांसल धौलाधार में सीजन का पहला हिमपात, रोहतांग, सिंकुला और बारालाचा दर्रे पर्यटकों के लिए बंद, वाहनों की आवाजाही पर रोक। 10 सेंटीमीटर से 1 फीट तक हिमपात, प्रदेश में दस दस घंटे तक बारिश, मौसम में बड़ी ठंडक। आज और कल बारिश के आसार। चलिए दोस्तों नेक्स्ट अपडेट ये रही, जस्टिस जस्टिस चंद्रचूड़ होंगे देश के अगले मुख्य न्यायाधीश, 10 नवंबर 2024 तक रहेगा कार्यकाल। राज राम जन्मभूमि फैसले में भी शामिल रहे, पिता सबसे लंबे कार्यकाल वाले मुख्य न्यायाधीश। तो दोस्तों यहाँ पे अपडेट है। चलिए नेक्स्ट अपडेट, सप्ताह में शिमला से कुल्लू चार दिन, धर्मशाला के लिए तीन दिन होगी हवाई उड़ानें। तो ये दोस्तों यहाँ पे अपडेट है। और कैबिनेट के फैसले देखें, 104 दंत चिकित्सकों समेत भर जाएंगे 500 से ज़्यादा पद। 12 साल का सेवाकाल पूरा करने वाली एक हज़ार सात सौ उनतीस सिलाई अध्यापकों को मिलेगी तीन सौ छियानवे रुपये की दिहाड़ी। बद्दी में एसडीएम कार्यालय और काजा थुनाग में खुलेंगे अग्निशमन उपकेंद्र। नई वेबसाइट, वेब पोर्टल, विज्ञापन एवं मान्यता और प्रत्यायन नीति 2022 को भी मंजूरी। तो ये दोस्तों यहाँ पे अपडेट है, कैबिनेट की मीटिंग में ये सब फैसले यहाँ पे लिए गए हैं। ओके चलिए दोस्तों नेक्स्ट अपडेट ये रही, पहले una फिर चंबा जाएंगे मोदी, वंदे भारत एक्सप्रेस को दिखाएंगे हरी झंडी। नौ बजे सुबह una, नौ पैंतालीस बजे इंदिरा स्टेडियम में करेंगे जनसभा, ग्यारह पैंतालीस बजे सुबह पहुंचेंगे चंबा। तो नई रेल लाइन una हमीरपुर और बल्क ड्रग पार्क का कल करेंगे शिलान्यास, पौने दो घंटे una में रुकेंगे प्रधानमंत्री। नेक्स्ट अपडेट ये रही, भर्ती नियम बदलने पर भड़के जीओआईटी, अधिसूचना वापस ले संघ। नेक्स्ट अपडेट, प्रदेश के एक दस हज़ार मेधावियों को मोबाइल फ़ोन का वितरण शुरू। तो यहाँ पे वितरण जो है शुरू हो चुका है मोबाइल फ़ोन का। चलिए दोस्तों नेक्स्ट अपडेट ये रही, हिम केयर योजना में दस्तावेजों को जमा करवाने के लिए अब छः महीने की छूट। कैबिनेट के फैसले दंत चिकित्सा अधिकारियों के एक सौ चार पद अनुबंध आधार पर भरे जाएंगे, नौकरी से नहीं निकाले जाएंगे आउटसोर्स कर्मी, महीने के पहले हफ्ते में वेतन। चलिए दोस्तों नेक्स्ट अपडेट ये रही, अग्निवीर बनने के लिए सत्रह हज़ार युवा उतरेंगे मैदान में। सोलन, शिमला, सिरमौर और किन्नौर के युवाओं के लिए रामपुर में आज से भर्ती, इक्कीस अक्टूबर तक चलेगा अग्नि भर्ती का दौर। भर्ती को लेकर प्रशासन ने किए सभी इंतजाम। इसके बाद देखें दोस्तों तो एच पी एस सी की तरफ से स्टेनोटाइपिस्ट भर्ती का रिजल्ट जो है डिक्लेयर यहाँ पे हो चुका है। ओके नेक्स्ट अपडेट ये रही, बीटेक में लेटरल एंट्री के लिए चौदह को होगी स्पॉट राउंड की काउंसलिंग। तो एच पी टू की जो है लेटरल एंट्री के लिए चौदह सितंबर को स्पॉट राउंड की काउंसलिंग करवाएगा। ठीक है, तो जहां बीटेक लेटरल एंट्री की सीटें खाली हैं खाली हैं और खाली सीटों की डिटेल तकनीकी विश्वविद्यालय की वेबसाइट पर उपलब्ध है, आप वहां पर जाकर जो है ये पूरी डिटेल डिटेल में आप देख सकते हो। ठीक, तो ये दोस्तों यहाँ पे अपडेट्स थी और अभी देख लेते हैं कुछ अपडेट्स यहाँ पे छूटी तो नहीं। और दोस्तों यहाँ पे कल कुछ बोल रहे थे कि रिज़ल्ट आ गया है, तो रिज़ल्ट आप अपना चेक कर लेना, क्योंकि मैं चेक कर रहा था तब वेबसाइट बंद आ रही थी, ठीक है। बीए सेकंड ईयर की बात यहाँ पे हो रही है, तो एक बार आप चेक कर लेना, क्योंकि मैं भी चेक कर रहा था कल, तभी आपसे आईडी मैंने मांगी थी Telegram के ऊपर, तो वो आईडी थोड़ी सी ओपन हुई, पर फिर उसके बाद रिज़ल्ट मैं नहीं देख पाया। रिज़ल्ट उसका मतलब आगे वो वेबसाइट बंद ही हो गई थी, नहीं चल रही थी। तो आज आप ट्राई करना बीए सेकेंड ईयर वाले, ठीक है। बाकी भी जिस जिसका रिजल्ट आ गया वो कमेंट करके यहाँ पर बता देना कौन कौन सा रिजल्ट आया है, ताकि औरों को भी पता चल सके कि कौन कौन से रिजल्ट आ चुके हैं, ठीक है। बाकी यहाँ पे देख लेते हैं, हाँ जी ये भी हो गया है, सारे मैंने बोल दिए हैं, ठीक है। दोस्तों यही थी आज की कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स। बाकी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा मेरे लेटेस्ट अपडेट्स के लिए। Thank you.